नमस्कार दोस्तों, तनु वेज किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हरी मिर्ची जैसी कि ढाबे पर मिलती है, फ्राइड हरी मिर्ची या फिर छोले भटूरे के साथ या शादी ब्याह में बनने वाली फ्राइड हरी मिर्ची कैसे बनाई जाती है, इसकी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। दोस्तों, रेसिपी देखने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, रेसिपी को पूरा देखिएगा। होटल और dhabe wali hari mirchi fry बनाने के लिए हमने लिए हैं कुछ मोटी हरी मिर्ची जो हल्के रंग की होती हैं। ये करीब डेढ़ सौ ग्राम ताज़ा हरी मिर्ची हैं। इस तरह की मिर्ची ज़्यादा तीखी नहीं होती है और ज़्यादा बीज भी नहीं होते हैं। मिर्ची को साफ पानी से धोकर सूखे कपड़े से पोंछ लिया है और इसके डंठल और टिप वाला भाग अलग कर दिया है। इस तरह से सभी मिर्ची को काट कर तैयार कर लेंगे। अगर हरी मिर्ची का डंठल ताज़ा है तो इसे काटेंगे नहीं, डंठल सहित भी इसको फ्राई कर सकते हैं। दोस्तों, कभी भी अगर डंठल के साथ हरी मिर्ची फ्राई कर रहे हैं तो एक स्लिट ज़रूर बनाना है, नहीं तो मिर्ची फ्राई करते समय बस्ट हो जाती है और जलने का डर रहता है। इस तरह से सभी मिर्ची में छोटा सा होल बना देना है या थोड़ा सा स्लिट बना देना है। स्लिट छोटा ही बनाना है, नहीं तो उसके बीज बाहर आ जाएंगे और तलते समय बीज तेल के अंदर बस्ट हो जाते हैं और जलने का डर रहता है। अब एक भारी तले की कढ़ाई ले लें या फिर नॉन स्टिक कढ़ाई ले लें या तवा ले लें, उस पर दो चम्मच तेल डाल दें। तेल जब अच्छे से तेज़ गर्म हो जाए तब उसमें ये स्लिट बनाई हुई मिर्चियाँ एक एक करके डाल देनी है। एक साथ ढेर सारी मिर्ची नहीं तलना है, नहीं तो तेल का टेम्परेचर कम हो जाएगा और मिर्ची ज़्यादा क्रिस्पी नहीं बनेगी। आंच को लो टू मीडियम करते हुए तीन से चार मिनट में मिर्ची एक तरफ से फ्राई हो जाएगी तो उनका साइड टर्न करेंगे, एक चम्मच से साइड चेंज कर देना है। अगर मिर्ची के बीज निकल आए हैं तो उसका ध्यान रखें, मिर्ची के बीज चटकने पर जलने का डर रहता है। तो ये मिर्ची फ्राई बड़ी सावधानी से करना है। एक तरफ अच्छे से गोल्डन हो गई हैं, दूसरी साइड भी पलट कर इनको फ्राई कर लेना है। तो दोस्तों, रेसिपी कैसी लग रही है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी रेसिपी पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अब ये मिर्ची अच्छे से फ्राई हो गई हैं, इनको निकाल कर एक बर्तन में अलग रख लें। इसी तरह से और भी कटी हुई मिर्ची को फ्राई कर लेना है। दोस्तों, इसमें अभी कोई मसाले या कुछ नमक वगैरह नहीं डाला है। मिर्ची को ऐसी चम्मच से निकालना है जिससे उसका तेल कढ़ाई में ही गिर जाए, एक्स्ट्रा तेल मिर्ची के अंदर ना आए। अब इस मिर्ची को पाँच मिनट ठंडा होने देंगे। तली हुई मिर्ची को ढाबा स्टाइल या होटल स्टाइल बनाने के लिए इसमें आधा चम्मच या स्वाद के अनुसार सेंधा नमक डाल दिया है। आप सादा नमक भी डाल सकते हैं। एक चम्मच बारीक पिसा हुआ धनिया पाउडर डाल दिया है। एक चौथाई चम्मच आमचूर डाल दिया है। आमचूर नहीं है तो आधा चम्मच नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और इसमें ज़्यादा कोई भी स्पाइसेस की ज़रूरत नहीं होती है। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बहुत जल्दी बन जाती है। इसको फ्राई करके तीन से चार दिन तक स्टोर कर सकते हैं क्योंकि डीप फ्राई किया हुआ है। ये तैयार हो गई ढाबा स्टाइल Hari mirchi fry, जो खाने के स्वाद को दोगुना कर देती है। तो आप भी अपने खाने के स्वाद को बढ़ाने के लिए इस तरह की मिर्ची फ्राई करके ज़रूर रखें और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट्स करना ना भूलें। Tanu Veg Kitchen, thanks for watching.